हेलो स्टूडेंट्स, हम सभी जानते हैं कि आज हम जो भी पढ़ते हैं उसकी कुछ ना कुछ हिस्ट्री होती है। बस आज हमने उन्हें कुछ नाम दे दिए हैं जिन नामों से हम उन्हें जानते हैं। तो स्टूडेंट्स, आज हम चर्चा करेंगे हमारे सब्जेक्ट थर्मोडायनेमिक्स की हिस्ट्री की। थर्मोडायनेमिक्स या ऊष्मागतिकी है क्या? ऊष्मागतिकी अध्ययन है ऊष्मा के आदान प्रदान का या हीट के ट्रांसफॉर्मेशन का। बट हीट क्या है और क्या ये पहले नहीं थी? क्यों ऐसा हो सकता है क्या? अगर ऐसा होता तो पहले के जीव जंतु मनुष्य ठंड से कैसे बचे रहते? ऐसे कई प्रश्न हैं। ये माना जा सकता है कि पुरातत्व युग में सौर ऊर्जा के अतिरिक्त कोई अन्य ऊष्मा विधा मालूम ही ना हो। पर फिर हम विचार करें चकमक पत्थर से निकलने वाली चिंगारी पर, घर्षण से वस्तु के गर्म होने पर, बारिश में बिजली के कड़कने पर जो पेड़ों और घरों तक को जलाने की क्षमता रखती थी। इन ऐतिहासिक घटनाओं को आज की परिभाषा में लिखा ना हो, फिर भी यह ज्ञान पीढ़ी दर पीढ़ी संचारित होता रहा है। हम देख सकते हैं कि आग के कई और रासायनिक स्रोत भी हैं, जैसे फास्फोरस, गंधक, घर्षण, सोडियम से आग लगना, रासायनिक क्रियाओं से आग लगना। इसकी एक कहानी भी है। एक नाविक अपनी नाव में चूना पत्थर ले जा रहा था, परंतु दुर्भाग्य से उसकी नाव डूब गई। नाविक जल कर मर गया। ऐसा क्यों? ये एक रासायनिक अभिक्रिया है। ये प्रक्रिया हवा से कार्बन डाइऑक्साइड, चूना के कैल्शियम ऑक्साइड, पानी के ऑक्सीजन से मिलकर कैल्शियम कार्बोनेट में बदलता है और हाइड्रोजन रिलीज करता है, जिससे ज़्यादा मात्रा में ताप उत्पन्न होता है। वह पानी में उबाल आने लगता है। ये तो बात हुई पहले की ऊष्मीय घटनाओं पर। अब सोचें कि ऊष्मा उत्पादन की आवश्यकता क्यों? ठंड से बचने के लिए। पर यह पहले कैसे होता होगा? इसके दो तथ्य माने गए। पहला तो है शीत निद्रा, हाइबरनेशन, जो जीव जंतु करते हैं ठंड से बचने के लिए। ऐसे स्थानों पर जाते हैं जहाँ पे ठंड कम लग रही हो, या अपने इग्लू जैसे घरों को बनाकर वहां पर जाके जितने टाइम शीत रहती है या हमारी ठंड रहती है उतने टाइम के लिए नींद में चले जाते हैं। ऐसा होता होगा। या तो फिर जीव जंतु के छाल से वस्त्र बना लेते होंगे या शरीर पर राख रगड़ लेते होंगे। इस तरीके की कुछ शोध हुई। इससे हम देख सकते हैं कि ऊष्मा की खोज हजारों साल पहले हुई, तो उसका उपयोग क्या था? क्योंकि ऊष्मा एक प्रकार की ऊर्जा है, उसे कार्य रूप में लाना ही शायद सीख लिया गया हो। इस प्रकार के ऊर्जा के अंतरण को ऊष्मा गतिकी का नाम दिया गया।
ऋग्वेद के अनुसार ऊर्जा का संक्रमण जीव नश्वरी अग्नि, मंथन की अग्नि तथा आभा अग्नि, जिसे हम तेजस अग्नि कहते हैं, में होता है। वेद पुराणों की एक खासियत है कि जीवन यापन तथा स्वस्थ रहने के लिए कार्य को भगवान में अर्पण कर दिया जाता है। जैसे अग्नि के देवता सूर्य, रुद्रता के लिए शिव, अग्निहोत्र में ब्राह्मण, रक्षा के लिए सेना, त्याग के लिए यज्ञ आहुति इत्यादि। ऊष्मारोधी के लिए मिट्टी से बने घर, नदी के उपयोग में सिंचाई, जानवरों और शत्रुओं के रक्षा के लिए आरनी तथा अंधेरे में भ्रमण के लिए मशाल इत्यादि। अग्नि पुराण में मरण तंत्र की व्याख्या है। विभिन्न शोधकर्ताओं ने पाया कि ऊष्मा एक भ्रामक शब्द हो सकता है। भ्रामक शब्द मतलब एक भ्रम है, ऊष्मा जैसा कुछ नहीं है। सही नाम ऊष्मा प्रवाह होना चाहिए। In the sense energy in transmit is thermal energy, hence do away with term heat द्वारा व्यक्त किया जाना चाहिए। जहां तक ऊष्मा गतिकी में योगदान व्यवहार में तो वैदिक काल, पौराणिक काल से था, उसका सही उपयोग 2500 ईसा पूर्व तक होता रहा। हो सकता है ऊष्मा गतिकी का वह रूप न रहा हो, तो भी ऊष्माधारित कर्म वैदिक काल और संस्कृति सभ्यता में अवश्य ही हुआ होगा। ये थी हमारी ऊष्मा गतिकी की हिस्ट्री। Thank you students.